सोलन के स्लोगड़ा में एक तेज रफ्तार कार नियंत्रित होकर खाई में गिर गई। खाई में गिरने की वजह से कार सवार एक व्यक्ति गंभीर रूप से घायल हो गया। स्थानीय लोगों की सहायता से घायल व्यक्ति को सड़क पर लाया गया, जहाँ से उसे एम्बुलेंस के माध्यम से अस्पताल भेजा गया, जहाँ चिकित्सकों ने उसे मृत घोषित कर दिया। मृतक एजी ऑफिस में कार्यरत था। फिलहाल मृतक का पोस्टमार्टम करवाया जा रहा है और जानने का प्रयास किया जा रहा है कि आखिरकार कार खाई में कैसे गिरी। मामले की पुष्टि करते हुए जिला सोलन पुलिस अधीक्षक मधुसूदन शर्मा ने बताया कि स्विफ्ट डिजायर खाई में गिरी थी, जिसमें परविंदर सिंह गंभीर रूप से घायल था। जब उसे अस्पताल लाया गया तो उसे डॉक्टरों ने मृत घोषित कर दिया। पुलिस ने इस घटना पर मामला दर्ज कर लिया है और आगामी कार्रवाई अमल में लाई जा रही है।
कल रात को पुलिस को सूचना मिली कि एक स्विफ्ट डिज़ायर गाड़ी जिसका number H P sixty three H P तिरसठ पैंतालीस सत्तर फोर फाइव सेवन ज़ीरो है, वो दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। तो पुलिस जब मौका पे गई तो वहाँ देखा कि एक व्यक्ति जिसका नाम परविंदर सिंह है, वो जख्मी हालत में पड़ा हुआ था। उसको जब हॉस्पिटल में लाए तो उसको ब्रॉड डेड डिक्लेयर किया गया। इस सिलसिले में सदर थाना सोलन में तीन सौ इकतीस बटा अठारह जो है वो एफआईआर दर्ज की गई है और जो सेक्शंस लगाए गए हैं वो दो सौ उनासी, तीन सौ तीन सौ चार A, two seven nine, three zero four A I P C में दर्ज किया गया है।